दोस्तों नमस्कार। NAS exam कक्षा 5वीं की तैयारी के लिए हम अपना अगला वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में गणित के बेहतरीन प्रश्नों को हल कराया जाएगा, साथ ही बहुत अच्छे ट्रिक्स भी बताए जाएंगे। आप अपने विद्यार्थियों तक इस वीडियो को अवश्य शेयर कीजिएगा। चलिए हम मानते हैं कि आपके माध्यम से विद्यार्थियों तक यह वीडियो पहुंच गया। तो चलिए बच्चों वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम गणित के 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। तो सबसे पहले Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, इसमें आपके लिए बहुत ही उपयोगी वीडियो आने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम गणित के 10 प्रश्न हल करेंगे। ये प्रश्न आपको जाना पहचाना भी लग रहा होगा, लेकिन इसको हल करने के तरीके बिल्कुल नए होंगे। कुछ प्रश्न सामान्य तरीके से हल होगा और कुछ विशेष तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न आप देख सकते हैं, एक पुस्तकालय के लिए 13 पुस्तकें खरीदी गई। सभी पुस्तकों का मूल्य समान है। पुस्तक खरीदने पर रुपये, देखिए यहाँ पर जो सिंबल दिख रहा है वो रुपये का है, ठीक है, रुपये 3185 खर्च किए। प्रत्येक पुस्तक का मूल्य क्या होगा? तो बच्चों इस प्रकार के प्रश्नों को कहा जाता है इबारती प्रश्न। इबारती प्रश्न में कहीं पर भी आपको यह नहीं बताया जाता है कि जोड़ना है, घटाना है, गुणा करना है या भाग करना है। हमको खुद उसको समझना पड़ता है कि वास्तव में उसको करना क्या है। तो यहाँ पर इस प्रकार के प्रश्न पूछने का ही उद्देश्य ये है कि आप इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने के तरीके से अवगत हो। तो ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए सबसे जरूरी है कि प्रश्न को ध्यान से पढ़ना। तो चलिए प्रश्न को फिर से पढ़ते हैं। एक पुस्तकालय के लिए, पुस्तकालय क्या होता है? जहां पुस्तक रखे जाते हैं। 13 पुस्तकें खरीदी गई। कितनी पुस्तक खरीदी गई? 13 पुस्तक, ठीक है, 13 पुस्तक खरीदी गई। सभी पुस्तकों का मूल्य समान है। इसका मतलब क्या हुआ? हर पुस्तक का मूल्य जो है एक समान है। यदि एक पुस्तक 10 रुपए का है तो बाकी पुस्तक भी 10-10 रुपए का ही होगा। पुस्तक खरीदने पर इतना रुपये खर्च हुए। अब स्वाभाविक सी बात है, उतना सारा पुस्तक जब खरीदे 13 पुस्तक, तो उसके लिए पैसे देना होगा। तो कितना रुपया खर्च किया गया? 3185। देखिए रुपये को इस प्रकार से लिखा जाता है, ठीक है, ये रुपये है। 3185 रुपये खर्च किए। तो यहाँ पर प्रत्येक पुस्तक का मूल्य क्या होगा पूछा है। प्रत्येक मतलब एक का, हर एक का। अब यहाँ पर 13 पुस्तक खरीदा गया 3185 में, तो इसको कैसे करें? जोड़े, घटाए, गुणा करें कि भाग? यदि समझ नहीं आ रहे तो क्या करेंगे, थोड़ा सा हम इसको अलग तरीके से समझते हैं। मान लीजिए 13 के जगह 3 पुस्तक होता और यहाँ पर इसके जगह 30 रुपये होता, तो आप सिंपल से ऐसे समझो, 3 पुस्तक खरीदी गई, 3 पुस्तक को 30 रुपये में खरीदा गया, तो एक पुस्तक को कितने में खरीदा गया? आपने तुरंत जवाब दे दिया ना, जब 3 पुस्तक 30 रुपये में खरीदा तो एक पुस्तक 10 रुपये में। अब ये बताओ 30 और 3 को आपने क्या किया कि 10 मिला।
30 और 3 को क्या किया, स्वाभाविक सी बात है 30 को आप 3 से भाग किए ना। तो यही काम तो यहाँ पर भी करना है, यही काम यहाँ पे भी करना है। क्या होता है, जब संख्याएं बड़ी बड़ी रहती है, संख्याएं बड़ी बड़ी रहती है तो हम उलझ जाते हैं। तो जब बड़ी संख्याएं दिए रहते हैं, समझ में नहीं आता है, तो कुछ पल के लिए संख्या को छोटी करके पढ़ लिया करो। छोटी करके पढ़ने से क्या होता है, हमें वो बहुत आसान लगता है। अब यहाँ पर पता चल गया कि आपको यहाँ पर क्या करना है, भाग करना है। किसको भाग करना है, 3185 को 13 से। तो यहाँ पर लिखिए 3185, ठीक है। इसको आप रफ कॉपी में बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि मैं इसी में बना रहा हूँ यहाँ पर जो जगह है इसलिए, लेकिन आप क्या करेंगे, रफ कॉपी में बनाएंगे या रफ वर्क रहेगा उसमें बनाएंगे, ठीक है। मैं इस सबको मिटा रहा हूँ बाकी को। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, इसको 13 से भाग करेंगे। अब 13 से भाग करना तो आता ही होगा, 13 का पहाड़ा पढ़ेंगे इसके लिए। तो ये क्या हो जाएगा, 13 एकम 13, 26, 13 3 39, 3 बार में ज़्यादा हो रहा है तो 2 बार करेंगे तो 13 दूनी 26। अब यहाँ से हम इसको क्या करेंगे, घटाएंगे, तो एक में से 6 नहीं घटेगा तो हम क्या करेंगे, 3 से चिल्हर कराएंगे। चिल्हर कराएंगे तो यहाँ पर 11, 11 में से 6 गया 5, यहाँ पर 0, अब 5 बचा। उसके बाद यहाँ पर 8 को उतारेंगे। अब 13 का पहाड़ा 4 बार होगा, 13 चौक 52, ठीक है, 13 चौक 52। इसके साथ ही साथ आप क्या करो, साथ ही साथ हल कर रहे हो ना, तो इसके साथ ही साथ ऑप्शन को भी देखते जाओ। देखो यहाँ पर पहले 2 आया, 4 आया, यहाँ पर देखो 2 और 4 आया, इसका मतलब ऑप्शन सी इसका उत्तर होगा निश्चित तौर पे। फिर भी हम कर लेते हैं, चलिए 5 को उतारेंगे तो 13 पंचे 65। जब ऑप्शन दिए रहते हैं तो पूरे प्रश्न को हल करने की भी जरूरत नहीं पड़ती है, हम साथ ही साथ चेक करते करते बता देते हैं। तो यहाँ पर देखो 245 आया है, तो यही इसका उत्तर होगा। यही क्या होगा, इसका उत्तर होगा, ठीक है। इस प्रकार से आपको ध्यान से समझ के बनाना है। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न क्रमांक दूसरा। अब दूसरा किस प्रकार से प्रश्न है उसको समझिए पहले। केवल प्रश्न हल करना है, ये प्रश्न हमको आता है ऐसा मत समझिए, ये केवल आपकी प्रैक्टिस के लिए है। इसमें से प्रश्न आ भी सकते हैं और नहीं भी आ सकते, लेकिन ऐसे प्रश्न जरूर आएंगे। तो हमको पहले समझना पड़ता है कि ऐसे प्रश्न है क्या। यहाँ पर देखो, तालिका में दी गई सभी वस्तुओं को दुकान से खरीदा गया। तो इस प्रकार से जब खंड खंड बना जाता है तो इसे कहा जाता है तालिका। तालिका पढ़ना आपको आना चाहिए। तालिका देखिए, यहाँ पर दाल लिखा है, दाल के सामने वाले खंड में रुपये 193 लिखा है। इसका मतलब है दाल का जो खरीदी किया, जो दाल को जो खरीदा गया, दाल को यहाँ पर दुकान से खरीदा गया वो रुपये 193 रुपये का। चावल जो खरीदा गया वो 245 रुपये में। शक्कर जो खरीदा गया वो 180 रुपये में। इसका मतलब यही है, पहले आपको मतलब समझना चाहिए, ठीक है। दाल कितने में खरीदा, 193, चावल 245, शक्कर 180। अब यहाँ पर नीचे पूछा गया है दुकानदार को दुकानदार को रुपये 500 का एक नोट देने के बाद और कितने रुपए देने होंगे? दुकानदार को एक नोट दिया गया है ना, नोट कितना का था? 500 का। और पैसा देने की जरूरत पड़ेगी क्या? और पड़ेगी तो कितना पड़ेगी? तो क्या करेंगे, सामान्य सी बात है, जब आप दुकान जाते हैं अलग अलग वस्तुएं खरीदते हैं, जब एक साथ पैसा कर देते हैं, कभी ऐसा तो नहीं देते दाल का अलग पैसा, चावल का अलग पैसा, सब एक साथ देते ना। तो एक साथ देते तो क्या करते हो, इसको आप जोड़ते हो, है ना भाई, इसको आप जोड़ते हो। तो जोड़ते हो तो होता क्या है, किस प्रकार से जोड़ोगे, दुकान वाले बिल्कुल इस प्रकार से बिल बनाते हैं और यहाँ पर जोड़ते हैं। तो चलिए हम इनको जोड़ देते हैं। तो 3 और 5 8, 8 और 0 8, यहाँ पर हुआ 8। उसके बाद 9 4 13, 13 और 8 कितना होगा 21, 21 का 1, हासिल आया 2। ठीक है, अब 2 3 2 5 और 1, 618 रुपया का उसका बिल बन रहा है। इतना रुपया का आप सामान खरीदे हो और आपने दिया है 500 रुपया, 618 का बिल बना है, तो उसको और पैसा देना पड़ेगा ना भाई, 500 रुपये बस दिए हो तो कितना रुपया और देना पड़ेगा? क्या 618 रुपये देना पड़ेगा, क्या 438 रुपये और देना पड़ेगा, कि 418 रुपये और देना पड़ेगा, कि 118 रुपया? यहाँ ऑप्शन की मदद ले लो, है ना भाई। जब हम 500 रुपये दे चुके हैं तो कितना देना पड़ेगा, 118 रुपये। आपको अनुमान हो गया ना। मान लीजिए अनुमान नहीं हुआ तो क्या करोगे, यहाँ पर 618 में से 500 को घटाओगे, 500 को घटा दोगे तो ये 18, 118 आ गया। ऐसे कर सकते हो, लेकिन हमें अंदाज भी पता चल जाता है हल करते करते, क्योंकि हम दुकान में खरीदारी करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए बच्चों। नीचे में देखो इस प्रकार से एक थंबनेल होगा, अंगूठा का निशान होगा, उसको दबा दीजिए, ये वीडियो लाइक हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पर प्रश्न क्रमांक 3 को पढ़ते हैं। ये थोड़ा सा कठिन दिख रहा है, ठीक है, समझिएगा। इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जाएंगे। निम्न प्रश्न में खाली बॉक्स के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? यहाँ पर देखो 37 गुणा खाली बॉक्स 296 दिया है। अब ये किस प्रकार का प्रश्न है, तो इसको हमको थोड़ा सा समझना होगा। देखो ये क्या है, 37, हमें इस प्रकार से गुणा करना सरल लगता है तो ऐसे भी लिख सकते हैं, ये इस प्रकार से है 296, है ना। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि 37 में क्या गुणा करें कि 296 मिले। तो आपको सबसे पहले इस चीज़ से अवगत होना चाहिए कि जब भी हम किसी वस्तु को गुणा करते हैं, सॉरी किसी संख्या को गुणा करते हैं, जैसे हम 5 का गुणा 2 से कर रहे हैं, तो निश्चित तौर पर इसका जो मान है 5 से ज़्यादा होगा, 10 होगा, ठीक है। अब उसके बाद यदि हम 5 का गुणा 50 से करते हैं तो 250 होगा। मैं क्यों बता रहा हूँ थोड़ा समझिएगा, ठीक है, आपकी मदद के लिए। अर्थात यहाँ पर 5 को 5 को क्या किया गया है, 2 बार जोड़ा गया है, यहाँ पर 5 को 50 बार जोड़ा जाएगा। ठीक है, तो आप ये सोचिए 37 को यदि हम 8 बार जोड़े या 9 बार जोड़े या 269 बार जोड़े या 259 बार जोड़े तब 296 आएगा। तो यहाँ पर आपको क्या मदद मिलता है, उत्तर तो 296 आ रहा है, तो इतना बार तो जोड़ने की आवश्यकता नहीं है, इतने बार थोड़ी जोड़ेंगे, ये तो उत्तर हो ही नहीं सकता, ये भी उत्तर नहीं हो सकता। अब आपको सोचना है 8 बार कि 9 बार, 8 बार कि 9 बार। तो अब क्या कीजिए, एक बार 8 को रख के देखिए यहाँ पर, एक बार 9 को रख के देखिए, ऑप्शन की मदद लीजिए, ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है। ऑप्शन की मदद, चलो 8 को रख के देखते हैं, 8 को रख के देखते हैं तो 8 सत्ते 56, 56 का 6, 8 तिया 24, 24 और 5 29 आ गया। आ गया कि नहीं आ गया? यदि 9 को रखते तो क्या होता, 9 सत्ते 63, तो इकाई में 3 आ गया, तो यहीं से पता चल गया इकाई में 3 आ रहे हैं, इसमें तो कहीं नहीं है, है ना, यहाँ पर 6 आना चाहिए था, तो कौन सा उत्तर आया, 8। तो इस प्रकार से ऑप्शन की मदद आपको जरूर लेना है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न क्रमांक चौथा। अब देखिए प्रश्न क्रमांक चौथा ये क्या चीज है, रेट लिस्ट है। रेट लिस्ट है, जैसे हम किसी दुकान में जाते हैं, है ना, होटल जाते हैं, किराना दुकान जाते हैं, सैलून जाते हैं, तो वहाँ पर रेट लिस्ट लिखा होता है। जैसे ये जो दिख रहा है ये कहाँ का हो सकता है, पोहा, जलेबी, समोसा, कचौड़ी कहाँ पर मिलेगा, ये निश्चित तौर पे होटल पे मिलेगा। तो वहाँ पे रेट लिस्ट टंगा हुआ है, आपने टेबल पे बैठा नाश्ता करने के लिए, तो वहाँ पर आपकी नज़र गई रेट लिस्ट पर, तो वहाँ पर कहा गया है कि सामग्री का नाम, मूल्य प्रति नग। तो यहाँ पर पोहा, पोहा जो है इसकी कीमत रुपये 8 रुपये प्रति प्लेट, रुपये 8 रुपये प्रति प्लेट है ना। अब इसमें आपके पास जो प्रश्न पूछे जाएंगे पोहा के अलावा कुछ और हो सकता है, यहाँ रेट कुछ और हो सकता है। तो पहले प्रश्न को आपको समझना चाहिए। तो यहाँ पर कहा है कि पोहा जो है रुपये 8 रुपये प्रति प्लेट है, जलेबी है रुपये 10 रुपये प्रति प्लेट, समोसा है रुपये 6 रुपया और कचौड़ी रुपये 7 रुपया। ठीक है, अब ये रेट लिस्ट है। अब क्या हुआ, सोना और उसकी सहेली, मान लीजिए आप सोना हो और आपकी सहेली दुकान पर एक एक प्लेट पोहा, यहाँ पर एक ऋण एक नहीं है, गणित पढ़ रहे हो तो इसको एक ऋण एक मत पढ़ना, यह है एक एक प्लेट, ये डैश है, एक एक प्लेट पोहा और दो दो समोसा खरीदती है। ठीक है, यहाँ पर आप सोना हो गए और इस इधर जो है देखिए सोना, इधर आपकी सहेली, दोनों बैठ गए टेबल में। अब आप दोनों ने एक एक प्लेट पोहा खाया, ये पोहा खाया एक एक प्लेट और दो दो समोसा, दो दो समोसा आपने खाए। ठीक है, देखिए समोसा इस प्रकार से है ना, इसको आप खा गए, इसका कोना नहीं दिख रहा है, ऐसे मान के चलिए। चलो, तो यहाँ पर आप कितना रुपया पे करोगे, कितना रुपया उसको दोगे, तो देखो इसका कीमत कितना है, 8 रुपया, इसका कीमत कितना है, 8 रुपया है ना पोहा का, तो क्या होगा, 8 8 16 रुपया होगा कि नहीं होगा इसका। उसके बाद एक समोसा का कितना है, एक समोसा का यहाँ पर देखो 6 रुपया, तो ये 6 रुपया, ये 6 रुपया, तो कितना रुपया का एक खा रहे हैं, 12 रुपया का, ये भी 12 रुपया का है कि नहीं, तो कितना होगा, 12 12 24 रुपया, तो 12 12 24 और 16 कितना हो गया, क्या करोगे, 40। कितना है उत्तर? 40 रुपया। ठीक है, यहाँ पर पूछा ना उन्हें दुकानदार को कितने रुपए देने पड़ेंगे, 40 रुपया। ठीक है, तो चलिए बहुत ही सामान्य तरीके से आपको समझा रहा हूँ। और परीक्षा बहुत बड़ा नहीं रहता, परीक्षा से हम डरते जरूर हैं, प्रश्नों को यदि हम ध्यान से पढ़ेंगे तो सारे प्रश्न आसानी से बना सकते हैं। ठीक है, ज़्यादा उलझना नहीं है। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर अगला प्रश्न है, पांचवा प्रश्न देख सकते हो, रुपये 500 के 5, अल्पविराम है मतलब ये अलग हो गया। ठीक है, रुपये 100 के 7, रुपये 50 के 3 और रुपये 20 के 2 नोटों से मिलकर कुल कितनी राशि बनेगी। अब इसको कैसे समझो, आपके पास जो पर्स है, मान लो आपके पास पर्स है, उसमें 500 के नोट है, 100 के नोट है, 50 के नोट है, 20 के नोट है। अब कितना कितना नोट है देखो, 500 के 5 नोट है, तो हम कैसे गिनते हैं, गुणा करते रहते हैं क्या? ये तो मौखिक गणना होता है, इसको तो मन से बना सकते हैं। 500 के 5 ठो है, है ना भाई, एक नोट जो है 500 रुपया, तो 5 नोट का कितना होगा, 2500 रुपया। इसको तो ज़्यादा आपको गुणा भाग करने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। एक नोट 500 रुपया, तो 5 नोट कितना होगा, 2500 रुपया। सामान्य रूप से आप बता सकते हो ना भाई। अब 5-500 का आपके पास 25 रुपये, 100 रुपये के 7 नोट है, मतलब कितना 100 रुपया है आपके पास, 700 रुपये और हो गया। अब 2500 और 700 कितना हो गया, इसमें हम 700 को जोड़ दिए तो कितना हो गया, 3200 हो गया कि नहीं हो गया, हिसाब लगाते जाओ। अब उसके बाद 50 रुपये के 3 नोट, 50 रुपये के 3 नोट मतलब 150 रुपये और 150 रुपये और कितना हो जाएगा, 3200, 3300 और 50, 3350 हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? ऐसे मैं जोड़ के दिखा देता हूँ भाई, बिल्कुल सामान्य तौर पे हल कीजिए, ज़्यादा आपको हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है, आराम से हल कीजिए। उसके बाद बोलता है 20 रुपये के 2 नोट, तो 40 रुपये और कितना, 40 रुपये और, तो भैया इसमें 40 रुपये और जोड़ दो, 3350 है तो 50 में 40 और जोड़ दो न, है ना, तो कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 3390 रुपया। 3390 रुपये देख लो कहाँ पर है, ये देखो। बहुत सामान्य तरीके से क्या किए, जैसे जैसे पढ़ते गए वैसे वैसे करते गए, बस वही करना है, इसमें वही करना है, ज़्यादा आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। चलिए छठवां प्रश्न पढ़ते हैं। छठवां प्रश्न देखो, यहाँ पर कहना है छठवां प्रश्न, 4 खंड वाली अलमारी के प्रत्येक खंड में 6-6 पुस्तक रखी है। 6 ऋण 6 नहीं है ये, 6-6 पुस्तक है, 6-6 पुस्तकें रखी हैं। ऐसी ही 4 अलमारियों में कुल कितने पुस्तकें होगी? तो देखो 4 खंड वाली अलमारी, अलमारी कैसी है, 4 खंड वाला। चलो एक अलमारी बना दिए, ये अलमारी है, ये अलमारी 1 खंड, 2 खंड, 3 खंड, 4 खंड, 1 2 3 4। अब इसमें प्रत्येक खंड में 6-6 पुस्तक रखे हैं, अर्थात इसमें 6 पुस्तक, इसमें भी 6 पुस्तक, इसमें भी 6 पुस्तक, इसमें भी 6 पुस्तक, ठीक है, 6 6 रख दिए। कितना पुस्तक रखा गया तुरंत हिसाब लगा लो, 6 12 18 24 पुस्तक, एक अलमारी में 24 पुस्तक।
ऐसे ही 4 अलमारियों में, अर्थात एक 4 अलमारी, एक और अलमारी हुआ 2, ये 3 और ये 4 अलमारी, ठीक है, 4 अलमारी। कितनी पुस्तक होगी बताओ, कितनी पुस्तक होगी? इसमें भी 24 होगा, इसमें भी 24 होगा, इसमें भी 24 होगा। अब चाहे तो आप इसको 4 बार जोड़ सकते हो या 24 गुना 4 कर सकते हो, आप ऐसे भी कर सकते हो, है ना, या 24 गुना 4 कर सकते हो, जैसा आप बनाओ। तो देखो 4 चौक 16, 4 दूनी 8 और 1 9, तो 96 होगा। इसको भी जोड़ दो, 24 24 48, 48 48 96, तो यहाँ पर क्या हो रहा है 96। ठीक है, बिल्कुल सामान्य तरीके से। कैसा लग रहा है वीडियो, बिल्कुल कमेंट करके बताइए। अब सातवां प्रश्न, सातवां प्रश्न देखिए, प्रश्न क्रमांक सातवां। शाला में आयोजित प्रतियोगिता हेतु 451 उपहार लाए गए। उपहार क्या चीज है? गिफ्ट। आप लोगों को गिफ्ट मिलता है ना, उसी को बोलते हैं उपहार। तो 451 लाए उपहार, ऐसे ऐसे कितने ठो, 451 ठो लाए हैं भाई, बहुत सारा लाए हैं, 451 उपहार लाए हैं। प्रत्येक विद्यार्थी को दो दो उपहार देने के बाद, प्रत्येक विद्यार्थी को, यहाँ पर आप हो, ये आपका फोटो है, ठीक है, आपको 2 उपहार मिला, आपको 2 उपहार मिला। इसी प्रकार आपके भी दोस्तों को मिला, सभी दोस्तों को, सभी बच्चों को दो दो उपहार मिला है। उसके बाद 17 उपहार बच जाते हैं, 17 उपहार बच जाते हैं, तो कितने विद्यार्थियों को उपहार वितरित किया गया है ना भाई? सबको दो दो देते गए। अब पूरा स्कूल में जितने विद्यार्थी थे सबको दे दिए। उसके बाद 17 बच गए, 17 बच गए, इसका मतलब क्या है, 17 को बांटे नहीं है। तो पहले सबसे पहले आप ये देखो कितना बांटे हैं, तो कितना बांटे हैं, 17 बच गया, मतलब इसमें से घटाओगे पहले, है कि नहीं, कितना बचा, तो 11 में से 7 गया 4, और उसके बाद ये क्या हो जाएगा, 4 में से गया 3, 434। अब 434 उपहार को बच्चों को बांटे हैं, एक एक बच्चों को दो दो दिए हैं, एक एक बच्चों को दो दो दिए हैं, अर्थात 400 का आधा है ना। एक बच्चे को जब 2 दिए हैं मतलब इससे आधा होगा बच्चों की संख्या। तो आप इसको भाग कर सकते हो या ऑप्शन से मदद ले सकते हो। देखो 400, तो 400 का क्या होगा, 2 200, 200 और 200 बच्चे। 34 30 है तो 15 और 15, 4 2 और 2, ऐसे हिसाब लगा सकते हो एक एक करके। तो यहाँ पर देखो 217 हो रहा है, ऐसे हिसाब बिल्कुल सामान्य तौर पे लगा सकते हो। तो यहाँ पर इसका उत्तर आ रहा है। या फिर आप भाग करना चाहे तो ऐसे भाग कर सकते हो, 434 भागित 2, है ना। आपको जो वहां पर समझ में आता है उस प्रकार से बना सकते हो। तो 2 दूनी 4, इस प्रकार से भाग करोगे 217 आएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न, ज़्यादा आपको सोचने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल सामान्य तरीके से रिलैक्स मोड पे बनाइए, बिल्कुल हर प्रश्न बनेंगे। प्रश्न क्रमांक 8वां, समान कदमों से चलने वाला एक रोबोट एक कदम में 25 सेंटीमीटर चलता है। 50 मीटर की दूरी तय करने के लिए उसे कितने कदम चलना पड़ेगा? एक बार और पढ़ते हैं। समान कदमों से चलने वाला, समान कदमों से मतलब हर बार एक बराबर दूरी में कदम चलता है। एक रोबोट, अब रोबोट भी है हमेशा एक बार में धीरे धीरे चलता है ना, ऐसे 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 चलते जाएगा, है ना। रोबोट जो है यहाँ पर हम रोबोट बना देते हैं, चलिए चलो रोबोट बना दिए, रोबोट भी बना दिए, है ना। तो एक बार में चलते हैं, जैसा भी बना है उसको रोबोट समझिए। एक बार में कितना चलता है वो 25 सेंटीमीटर, एक बार में वो 25 सेंटीमीटर चलता है। जैसे यहाँ से यहाँ तक चला तो ये 25 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद 50 मीटर की दूरी तय करने के लिए उसे कितने कदम चलना पड़ेगा। अब यहाँ पर सबसे पहले एक बार ऑप्शन को देख लेते हैं, ऑप्शन में किस प्रकार से उत्तर पूछा गया है। ऑप्शन में डायरेक्ट आंसर नहीं पूछा है, कौन सा काम करोगे ये पूछा है। देखो तब क्या करेंगे, ये 25 सेंटीमीटर, ये है 50 मीटर, 50 मीटर है, ये सेंटीमीटर है, ये मीटर है। इसका मतलब सबसे पहले इसको हमको क्या बदलना पड़ेगा, इसको भी सेंटीमीटर में। तो एक मीटर में होता है 100 सेंटीमीटर, तो 50 का क्या हो जाएगा, 50 गुणा 100 बराबर 3 बार शून्य लगाएंगे, 5000 सेंटीमीटर। अर्थात क्या होगा कि एक बार 25, दो, एक बार और 25 तो 50, है ना। ऐसे धीरे धीरे करते जाएगा, फिर ये 75 हो जाएगा, फिर 100, 4 बार में जा रहे हैं। एक प्रकार से ये धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। तो इतना हिसाब लगाने के बजाय हम क्या करेंगे, 5000 को हम 25 से भाग करेंगे। अब इसको भाग करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि उत्तर में इस प्रकार से दे दिया है, तो यहीं से आपको टिक लगा देना है, ठीक है। चलिए प्रश्न क्रमांक 9वां, एक माली 100 पौधे खरीदता है। एक माली 100 पौधे खरीदता है। माली कौन होता है? गार्डनर, जो गार्डन की देखभाल करता है, बगीचे की देखभाल करता है। वह बगीचे की प्रत्येक पंक्ति में 18 पौधे लगाता है। प्रत्येक पंक्ति में, पंक्ति क्या होता है? लाइन। जैसे ये लाइन है, ठीक है, ये जब जो लाइन है ये सब पंक्ति है, ठीक है, ये सब लाइन है। ये मान लीजिए गार्डन है, ये गार्डन था और इसमें ये इस प्रकार से लाइन है। चलिए मैं थोड़ा सा इसको मिटा देता हूँ इस प्रकार से, ठीक है, ये गार्डन की लाइन है। अब एक लाइन में 18 पौधे, इसमें 18 पौधे लगाते हैं। वह कितनी पंक्तियों में पौधे लगाएगा और कितने पौधे शेष बचेंगे? यहाँ पर 100 है, 100 पौधा है, एक में 18 लगाया तो इसमें भी 18 लगाएगा, 18 18 कितना हो गया? 36, 18 तिया 54, 18 चौक 68, सॉरी 18 चौक 72, सॉरी, ठीक है, 18 चौक 72। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, 18 पंचे 90। यहाँ पर देखो 18 खत्म हो गया, फिर 36, फिर 54, फिर 72, फिर 90, 90 खत्म हो गया। उसके बाद अगले लाइन में उसमें भी 18 के लिए बचा क्या? नहीं बचा, केवल 10 बचा है, है ना। तो 90 पौधे लगाया और 10 पौधे बच गए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ऐसा है क्या, 90 पौधे लगाए कितने पंक्ति में, यहाँ पर पंक्ति पूछा है, ठीक है। तो पंक्ति पूछा है तो ये एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, पांच लाइन में लगाया तो पंक्तियाँ 5, शेष पौधे 10। बाकी को भी देख लो भाई, क्योंकि एक ही बार में आपको टिक में लगाना है। पंक्तियाँ 10 ये भी नहीं है, पंक्तियाँ 18 ये भी नहीं है, पंक्तियाँ 18 ये भी नहीं है, तो ये इसका उत्तर हुआ, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न और आखिरी प्रश्न। 5 रुपये के एक सिक्के का वजन 9 ग्राम है। 9 किलोग्राम वजन वाले बैग में कितने 5 रुपये के सिक्के होंगे? अब ये थोड़ा सा कठिन सवाल है भाई, हर परीक्षा में कुछ ना कुछ कठिन सवाल पूछे जाते हैं, है ना भाई। तो देखो इसको भी आसानी से बनाते हैं। ये 5 रुपये का सिक्का है, इसकी जो वजन है 9 ग्राम है। कितना है? 9 ग्राम। अब एक बैग है, इसमें 9 किलोग्राम वजन है, 9 किलोग्राम, ठीक है, 9 किलोग्राम। तो ये जब किलोग्राम है, ये ग्राम है, तो क्या करेंगे, इसको भी हम ग्राम में बदलेंगे, अर्थात ये 9000 ग्राम, 9000 ग्राम है। तो 5 रुपए के कितने सिक्के होंगे? अब देखो एक सिक्का में 9 ग्राम, तो कितने सिक्के में 9000 ग्राम? क्या करोगे, क्या करोगे बताओ? जोड़ोगे? क्या कर रहे हो आप? या तो आप 5 5 को जोड़ते हुए निकाल सकते हो, 9 18 ऐसे, जैसे ऐसे करोगे बताओ, आपसे पूछ रहा हूँ फिर मैं बताऊंगा। ऐसे भी बना सकते हो, क्योंकि उस समय क्या होता है, परीक्षा के समय जरूरी नहीं है कि सही प्रोसेस आपको याद आए। सामान्य तौर पे, ठीक है, 10 सिक्का का 90 ग्राम, 100 सिक्का का 900 ग्राम, 1000 सिक्का का 9000 ग्राम, ऐसे भी सोच सकते हैं। या डायरेक्ट आप यहाँ से भाग कर दो, जरूरी नहीं रहता कि हमें वहाँ पे याद आए कि हमको भाग करना है, सामान्य तौर पे हल कर जाता है। तो ये 9 एकम 9, 9 एकम 9, टोटल 1000 आया। कितना आया? 1000। तो यहाँ पर देख सकते हो 1000 सिक्का। मान लीजिए यहाँ पर आप घबरा गए, यहाँ पर नहीं बन रहा है, तो क्या करोगे, क्या करोगे? देखिए 9 ग्राम सिक्का था, टोटल 9000 बनाना है, है ना। तो क्या करोगे आप देखो, अगर 14 सिक्का होगा तो होगा क्या, 9000 ग्राम नहीं होगा। यहाँ पर 1000 ऑप्शन है तो 1000 में होगा क्या? हाँ, निश्चित तौर पे होगा। ऐसे ऑप्शन की मदद भी ले सकते हो। तो बच्चों इतना प्रैक्टिस कराने का उद्देश्य यही है कि आप प्रश्न के स्वरूप को समझना और प्रश्नों को हल करते समय किन किन बातों को ध्यान रखना होता है इसको समझना। अगला प्रश्न का वीडियो जल्दी लेकर आएंगे, तब तक आप इस वीडियो को अच्छे से देखिए और ऐसे प्रश्नों का अभ्यास कीजिए। नमस्कार।